नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज है 22 ओक्टूबर दिन रविवार आप सभी को बिहारी निउस की ओर से महास्टुमी की हार्दिक शुब काम नाए खब्रों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर आज है मा महागौरी की पुजा जानिये क्यों है महास्टुमी की इतनी महत्ता बिहार के 17 साल के युवा भी मद्दाता सूची में जर्वास सकेंगे अपना नाप 6,669 करोर से बदलेगी बिहार की सूरद राचे में अचानक थंड में होगी बढ़ोतरी पिछले विश्वकप में न्यूजिलैंड से मिलिहार का बदला लेने उतरेगी टीम इंडिया अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तकी 25 वरी खबरों क्यों वस्तार से एक्जिम्ट बैंक में मैनेजमेंट ट्रेनी के पदों पर निकली भरती एक्जिम्ट बैंक ने मैनेजमेंट ट्रेनी के 45 पदों पर भरती के लिए अधिसूशना चारी की है ऐसे में जो लोग इसके लिए आविदन करना चाहते हैं वह www.eximbankindia.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आविदन कर सकते हैं इसके लिए अगर सेचनिक योगिता की बात करें तो मिद्वार के पास सरकार SICTE UGC द्वारा अनुमोदत मानिता प्राप्त विश्विद्याले संस्थान से नीमलिखित सेचनिक योगिता होनी चाहिए वहीं सजुरी अधिक जानकारी के लिए एक चुक मेदवार जारी केगद सूशना को देख सकते हैं आज है मा महागौरी की पूजा जानिये क्यों है महास्टमी की इतनी महत्ता आज यानि की 22 अक्टूबर को शार्दी नवरात्र का आठवाद दिन है से में आज के दिन मा महागौरी की पूजा की जाती है मालुमों की महास्टमी की अपनी एक विशेश महत्ता है ऐसी मानिता है की मा महागौरी की पूजा करने से आयू सुख और सम्रिधी आती है मालुमों की मा महागौरी बैल पर सवार रहती हैं और सफेद वस्त्रधारन करने वाली चतरभुस देवी है मा का दाहिना हाथ अभय मुद्रा लिये हुए है और नीचे वाले हाथ में शक्ति का प्रतीक त्रिशूल है महीं बाई वाले हाथ में शिव का प्रतीक डमरू और नीचे वाले हाथ भी भक्तों को अभय दे रहा है मा के हाथ डमरू होने के कारण इनको शिवा भी कहा जाता है, बता दी कि मा महा गौडी ने अपनी तपस्या से गौड वर्ण प्राप किया था, ऐसा कहा जाता है कि उत्पत्ति के समय यह आठ वर्ष की थी, इसलिए नवरात्र के आठ विदिन पूजा जाता है, यह भी माना ग पंडालों का पट खुल चुका है, ऐसे में हजारों लोगों की भीर पूजा पंडालों पर लगनी शुरू हो गई है। ऐसे में आज होनी वाले इस मैच में भारत का नियूजिल लैंड के खिलाफ जीत दर्श करना आसान नहीं होगा, मालू हो कि वंडे वर्ल्ड कप में दोनों टीमों के बीच कुल 9 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें नियूजिल लैंड ने 5 तो वहीं भारत ने 3 मैचों में जबकि एक मैच बे नतीजा रहा, वहीं दोनों टीमें अब तक वंडे में कुल 116 बार आमने सामने आ चुकी है, जिसमें टीम इंडिया ने 58 और नियूजिल लैंड ने 50 मुकाबलों में जीत दर्श की, वहीं 7 मैच बे नतीजा और एक टाई रहा है, मालू हो कि अब तक दो कोनों ही टीमों के द्वरा विश्व कब 2023 में 4-4 मुकाबले खेले गए है, जिसमें उन्होंने जीत हांसल की है, ऐसे में आज होने वाले स्मैच में किसी एक टीम का विज़ई रत तूट जाएगा, ऐसे में अब यह देखना दल्चस्प होगा कि आज के मैच में कौन सी टीम अपने जीत को कायम रखती है, हाला कि भारत के प्रदर्शन को देखते वे, यह उमीद की जात सकती है कि भारत अपने जीत की लाई को बरकरा रखेगा विहारी बोतरे स्पेशर में आज हम बात करेंगे भवाणी भटाचारी के बाड़े में भवाणी भटाचारी बंगाली मूल की एक भारतियर लेखी का थी जिन्होंने समाजी के अथार्तवादी कथा साहित्यर लिखा था उनका जन बिटिस भारत में बंगाल प्रेसिडेंसी के भाग भागलपुर में हुआ था भटाचारी ने पैटना विश्विद्याले से सना तक की डिग्री और लंदन विश्विद्याले से डॉक्टर ग्रेट की उपाधी प्राप की वह भारत लोट आए और राजने एक सेवा में शामिल हो गए वह साहितिक छेत्रों में भी सक्रिये थे और उनका का विविन पत्रिकाओं और समचार पत्रों में प्रकाशित हुआ था भटचारे के कुछ लेख दा इस्पिक्रिडर वप्रकाशित और उर्णे संपादक फ्रांसिस येट्स प्राउन के साथ दोस्ती विक्सत की उन्हें उनीसो सरस्ट में साहीत त्यकादमी पुरुसकार से भी सम्मूदी दिया गया राज्य सैचjuk उपलब्धी सर्वे में शा मिल होंगे 81,000,00 विद्यार्थी राश्ट्रिय सैच्छिक अनसंधान इवन प्रसेक्षन परिसद यानी की NCERT के दौर राश्ट्रिय सैच्छिक उपलब्दी सर्वे के नाम को बदल कर राज्य सैच्छिक उपलब्दी सर्वे कर दिया गया है ऐसे में इस बार सर्वे में बिहार के 27001 सरकारी स्कूलों का चेयन किया गया है जिसमें 80306 को शामिल किया जाएगा मालम हो कि अब तक इस सर्वे में कक्षा 3, 5 और 10 वी के चातरों को शामिल किया जाता था लेकिन अब इस सर्वे में कक्षा 3, 6 और 9 वी के बच्चों को शामिल किया जाएगा आपकी जानकारी के बता दे कि इस सर्वे हर 2 साल पर किया जाता है और इसमी केव सरकारी स्कूल के विद्यार्थी ही शामिल होते हैं बता दे के लिखित परिक्षा के आधार पर NCRT की ओर से चातरों की रिपोर्ट तयार की जाएगी और यह लिखित परिक्षा 3 नमबर को आयोजित की जाएगी ऐसे में फिलाल इस सर्वे के लिए हर राजे में विद्यालियों को चिन्हत करने का काम पूरा कर लिया गया है वहें सर्वे के लिए तीन चड़ों में प्रसक्षन दिया गया है विहार के 17 साल के युवा भी मदाता सूची में जरुआ सकेंगे अपना नाम अब मदाता सूची में नाम जरुआने के लिए आपकी उम्र 18 साल होनी अनिवाले नहीं है बता दे कि अब एडवांस फॉर्म भर कर 17 साल की उम्र में भी आप मदाता सूची में अपना नाम जरुआ सकते हैं मानुम हो के निर्वाचन आयोग द्वारा एक जरुआरी दोहजार चौबस को हरता थी थी मानकर विसे संचर्थ पुनड़िक्षन के लिए चार निर्धा रिती थी हो एक जरुआरी एक अप्रैल एक जुलाई तिथा एक उक्टूबर को 17 वर्ष से जादा उम्र होनी पर व किसानों को निरंतर उनती की ओड़ आगे बढ़ाने के लिए क्रिसी रोड मैप का विस्तार वर्ष तो होजार अठाइस तक किया गया है बतादे कि चतुर्थ क्रिसी रोड मैप में कई घोशनाई की गई हैं जिसके तहत 17 करोड से अधिक गुनवत्ता वाले पौधों का वि फुट एकाई का निर्मान होगा क्रिसी विपन निदिशाले के स्थापना होगी 3599 कस्टम हाइरिंग सेंटर खुलेंगे 226 प्रखंड नरसरी और 30 प्लग टाइट नरसरी के स्थापना होगी और साथ ही 100 सीड हब का वे निर्मान किया जाएगा आपके जानकारी के लिए बत संजय जर्शवाल के दोरा बेतिया में बीते दिन चानकारी देते वे बताया गया कि बिहार के चंपारन के सुगौली और लोडिया चीनी मील में अब गन्ने के सीजन में 4 महीने गन्ना से और उसके बाद 6 महीने मक्का और ब्रोकन राइस के जरिये इतिनौल का उतपादन कि किया जाएगा बता दे कि यह पहल केंदर सरकार की ओर से शडुकी गई है जिससे चंपारन के किसान को काफी लाग पहुचने वाला है इस दिशा में केंदर सरकार की ओर से 168 करोर रुपे आवंटित किये गए हैं और साथ ही इसकी जिम्मिदारी केंदर सरकार की ओर से HPCL बायो फ्यूल्स को सौपा गया है टॉक्टर संजय जैस्वाल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सुगौली और लौरिया चीनी मील के लिए टेंडर की प्रक्रिया पूरी हो गई है बिहार के ट्रेनों में भारी भीर फ्लाइट किराया भी हुआ महंगा दुर्गा पूजा में सभी अपने घड़ पहुँच रहे हैं ऐसे में बिहार आने वाली ट्रेनों में भारी भीर देखी जा रही है ट्रेनों में टिकट की मारा मारी चल रही है वही ट्रेनों में भीर होने की वज़ह से लोग हवाई मार्क का भिस्तमाल कर रहे हैं इसकारण अब फ्लाइट्स के किराय में भी काफी बढ़ोतरी हो गई है पतादे कि दिल्ली पटना हवाई मार्क पर किराया लगभग 18,000 के पार्क पहुँच गया है अगर ट्रेनों के बात करें तो स्लीपर ट्रेनों में जितनी सीटे हैं उससे तीन गुने या त्री सवार होकर पटना दानापोर और पाटले पुत्र जंक्शन पहुच रहे हैं बैंगलोडू पूरे नई दिली से आने वाली ट्रेनों में इसका खूब असर दिख रहा है बालूम हो कि पटना में देशरा मिला सब्तमी से लेकर नवी तक रहता है पतादे कि गया आड़ा और मुकामा की ओर से आने वाली पैसंजर ट्रेनों में भी भीर उमरती है 6,669 करोर से बदलेगी बिहार की सूरत नगर निकायों में स्वास्त सक्षा और अधार भूत सनच्डा विक्सत करने के लिए वीतिय वर्ष सो हजार चौबस पच्चिस में 6,649 करोड उपय अनुदान के रूप में दिये जाएंगे बता दे कि राशी छटवे राज्य वित आयोग की अनुसंसा पर मिलेगी जिसमें से 3,706 करोड डिवुलेशन फट होगा और 2,633 करोड अनुदान मालम हो कि बिहार के विकास और प्रगती के लिए 6 वित आयोग की अनुसंसा के बाद यह राशी मिलेगे इस राशी से नगर निकायों में स्वास्त सिक्चा और अने छेत्रों में सुधार किया जाएगा इसके साथ ही 300 करोड पे अतरिक्त विशेश पैकेज के रूप में भी दिये जाएंगे गौर तलब है कि सोलवे वित आयोग की अनुसंसा के आधार पर 2035 की अबदी है तो केंदरी कडों में राज्यों की हिस्तेदारी और दूसरी वीतिय सुधायत तैह होंगी अबी 15 वैवत आयोग की अनुसंसा के आधार पर वीतिय आवणटन हो रहा है बिहार परिटन में आजम बात करेंगे स्रितला माता मंदर के बाड़े में कंकरबाग कुम्रान रोट के पूरब में गांधी सेतु के नीचे से होते हुए स्रितला माता का मंदर रस्त है यह हिंदु देवी मा दुर्गा का एक उपासना पीठ के साथ साथ शक्ती पीठ भी माना जाता है दिहासकारों के मताविक पच्चिस सो वर्ष पुर्व यहां कुआ एवं वर्तमा नौ पिंडी थी जो छोटे मंदर में स्थापित थी मंदर के मुख्य द्वार के पूरव में ही सुतला माता का मंदर है मंदर के दरवाजे के पूरव एवं दक्षन कोने पर सुतला माता की खड़ी मूर्ती है शुतला माता के मूर्ती के दाहिने त्रिशूलत था उसके दाहिने पिंडी रूप में योगिनी बिराजमान है सुतला इसकुमे की खुदाई समराट अशोक के काल 273-232 इश्वी पुर्व की गई थी इसकुमे की खासियत यह है कि इतना पुराना कुआ होने के बाद भी यह कभी नहीं सूखता है बार निरोधक कारियों की गुनबत्ता जांच कराएगा विभाग राजी सरकार के जल संसाधन विभाग के दोरा पक्छवार और प्रमंडलवार बाहर निरोधक पूरी हो चुकी या निर्माना धीन 10% कारियों की random जांच करने का नर्णय लिया गया है बतादे कि जांच करने की जल संसाधन विभाग के दोरा उरन दस्ता को सौपी गई है मालुमों कि विभाग के ओर से यस पस्ट तोर पर कह दिया गया है कि राजियों के जिन अस्थानों पर भी बाहर निरोधक कारे चल रहे हैं वहर हाल में तैमान को के नुसार होना चाहिए अगर जांच के दौरान किसी प्रकार की कोई गरबड़ी पाए जाती है तो संबंध अंधिकारियों इंजिनेरों पर कारवाई की जाएगी ऐसे में जांच को पूरा करने के लिए विभाग के ओर से जिस दल का गठन किया गया है उसमें विशेश इंजिनेर सामिल है जो जांच को पूरा कर रिपोर्ट सरकार को सौपेंगे इस संबंध में विभाग के सियुक्त सजीव के द्वारा सभी मुख्य अभियनताओं को जानकारी दे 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 हैं उद्योग विभाग ने बिहार लॉजिस्टिक पॉलिसी 2023 के बारे में दी जानकारी पता दे कि उन्होंने इस नीती में समाहत परियोजनाई प्रोट साहन के लिए अनुदान आदी से संबंधित विस्तरिच जानकारी दे इस दोरां सियम नितीश के द्वारा कहा गया कि बिहार में उद्योग को प्रोट साहित करने के लिए कई कदम उठाए गया है जिससे अधिक से अधिक निवेस हो सके और यहां रोजगार का अफसर भी स्टरिच जित हो कुरोना नकाल के दोरान भी हम लोगों ने बिहार के बाहर काम करने वाले लोगों को यहां आकर अपना काम शूरू करने के लिए प्रोट साहित किया है उन्होंने कहा कि हमारे दौरा लगाता लोगों के हित में काम किया जा रहा है पूरी जानकारी जैसे योजनौ के प्रारंब एवं अंत होने किती थी योजनाओ के अनुमारत राशी, योजनाओ में किये गए भुकतान की राशी और योजनाओ के अधितर प्रगती की फोटो उपलब्ध होगी बतादे किन सभी जानकारियों को कोई भी व्यक्ती ये पंचायत बिहार पोटल पर कहीं से भी देख सकता है पूजा पंडालों के पीछे अनिवारे रूप से रखने होंगे पानी भरे ड्राम अगनी समन महकमा के दोरा राज में दुरगा पूजा के मौके पर सजने वाले सभी पंडालों में सुरक्षा के मानक को लेकर कई मानक नरधारित किये गया है जिसके तहत ये हनिवारी कर दिया गया है कि सभी पूजा पंडालों को अपने पीछे एक या दो बड़े ड्राम में 200 लीटर पानी भर कर रखना होगा ताकि किसी तरह की आपात स्थिती में इसका तुरंत अस्तमाल किया जा सके और स्थिती पढ़नी अंतरन पाया जा सके इसके लावा वैसे पंडाल जो बड़े या अधिक भीर वाले हैं वहाँ विसे इस तोर पर अंदर की तरफ से अगनी रोधी गोल लगाने होंगे और अगर समभ हो तो पंडाल के बाहर की तरफ से भी घोल लगाया जा सकता है वहीं दीपक या धूब बती को पंडाल के बाहर जलाने की विवस्था करने को कहा गया है ऐसे में जिन पंडालों के दोरा अगनी समन विवाग के दोरा दिये गए तिशर नर्टीशों का पालन नहीं किया जाएगा उनके लाइसेंस को रदिकर दिया जाएगा और साथ ही इनके खिलाफ मामला भी दर्ज हो सकता है राजी में अचानक ठंड में होगी बढ़ोतरी विहार में मौसम का मिजास दिन प्रते दिन बदल रहा है बदलते हालात के बीच में अब लोगों को ठंड सताने लगी है मौसम विभाग के नुसार प्रदेश के कई जिलों में सुभा के समय हलका कोराड रहने की संभाबना है इस दुरान हवा में ठंडग बनी रहेगी इस दुरान लोगों को हलकी हलकी सिहरेन महसूस होगी हलाकि मौसम विभाग के तरफ से जारी अबडेट के नुसार दिन लोगों को हलकी चुभन भरी गर्मी रहेगी विभाग के तरफ से यह भी कहा गया है कि दिन के तापमान में बढ़ोतरी होगी साथ में रात में तापमान में कमी भी देखने को मिलेगी मीदिया में चल रही खबरों की माने तो अगले चार दिनों तक मौसम पूरी तरह से सुस्क बना रहेगा हलाकि अस्दोरान आस्मान में बादल चाय रहने और बारिश होने की संभावना नौके बड़ाबर है सराब तसकरी का नोखा तरीका आया सामने बिहार में सराब बंदी है लेकिन इसके बावजूद भी सराब तसकरों के दोरा नए नए तरीके निजात कर सराब तसकरी किया जाड़ा है बताती कि ताजा मामला बिहार के गोपाल गंज का है जहां पुलस के दोरा वहन चांच के दोरान कुचाई को ठाना चितर के बथना कोटी एनच 27 के पास यूपी की ओर से आ रहे एक बाइक के सीट के नीचे छिपाकर रखी गई चौसर टिट्रा पैक विदीसी सराब बरामत की गई है इसके साथ ही पुलस के दोरा एक तसकर के भी गरफतारी की गई है जिसकी पहचान उचंक अगाउं थाना चितर के दही भातार गाउं निवासी धर्मराज के रूप में की गई है इस बारे में उतपाद अधिक्छा काकेश कुमार के दोरा जानकारी देते वे बताया गया है कि वाहन जांच के दोरान यह काड़वाई की गई है यूपी के ओर से आ रहे बाइक सवार को रोग कर तलाशी लेने के क्रम में बाइक के सीट और टंकी में छिपा कर रखी गई दोरा दी गई जानकारी के नुसार किसी वाने की पॉपलर यानि की ETP योजना अंतरगत कम समय में तयार होने वाले पॉपलर प्रजाती के पौधे किसानों लाभुकों व उद्यमियों को प्रदान किये जाते हैं बता देक स्योजना के तहट वनविभा के स्थानिये पौध साला से 10 रुपे सुरक्षत मुल्य की दर से पौधे प्राब्ध किये जा सकते हैं तीन वर्षों के बाद 50 प्रतीशत से अधिक उत्तर जविता रहने पर साट रुपे प्रती पौधा प्रोध साहन राशी तथा सुरक्षत मुल्य दस रुपे भुकतान किये जानी का प्राब्धान है अपकि जानकारी के लिवतादे कि स्योजना के तहट लगाए गए पौधे पर संपुर्ण अधिकार किसान बंधुओं का होगा मालम हो कि अगर हम इस योजना के तहट उपलब्धी की बात करें तो वीदिये वर्ष 1012-13-2021 तक कुल 327 दसम नो 327 लाग पौधार ओपन इस योजना की मदल से किया गया है इस योजना से जोड़ी विस्तर जानकारी के लिए इस्थानिय वन प्रमंडल या वन परच्छेतर कारयारे से संपर्थ करें या 0612-222-6911 या 947-3045-992 पर कॉल भी कर सकते हैं इसके अलावा स्क्रीन पर दिखाए गए वेबसाइट पर भी जा सकते हैं अब तीर मिनट की क्लास देकर गूगल सिखाएगा अंग्रेजी बोलना गूगल जल्दी भारत, इंडोनेशिय, अर्जंटिना, कोलंबिया, मैक्सिको और वेनेजुएला में परसनलाइस्ट फीड़बैक फीचर लाँच करने वाला है जो यूजर्स को अंग्रेजी सीखने में मदद करेगा अगर आपकी अंग्रेजी कमजोड है या वो कैबलेडी में आपको परिशानी होती है तो अब गूगल आपकी समस्या को दूर करेगा जब आप गूगल पर कोई सब्द ट्रांसलेट के लिए सर्च करेंगे तो आपको एक पॉप अप दिखेगा जो आपको अंग्रेजी सीखने के लिए कहेगा वह यहां Google आपसे कई सवाल पुछेगा जिसका जवाब आपको देना होगा Google आपके जवाब के आधार पर 3-4 दूसरे सेंटेंस भी दिखाएगा और ये भी बताएगा किस तरह आप अलग-अलग तरीके से वह बात कह सकते हैं इसके लाबा कंपनी आपको grammar से जड़ा feedback भी देगा जो आपको ये बताएगा कि आपके वाक्य में गलती क्या है और सही वाक्य क्या है ये सभी आपको हर स्लाइट में देखने को मलेगा इसके साथ ही हर वाक्य की वो कैबलरी भी उप्लबद होगी चुनाव ड्यूटी के दौरान दिव्यांगता या मृत्यू पर 30 लाग तक का अनुदान विद्वभा के प्रधान सचीव अर्विंद कुमार चौधरी के द्वरा अधिसूशना जारीकर या जानकारी दी गई है बिहार में चुनाव ड्यूटी के दौरान चुनाव कर्मियों या सुरक्षा कर्मियों के उग्डवादी हतियार बंध हमला हंसा गतिवीदी वक कोरोना से मृत्य हो जाती है तो उन्हें 30 लाग रुपए तक दिये जाएंगे इसके अलावा अगर चुनाव कर्मियों या सुरक्षा कर्मियों को उग्डवादी या हंसा गतिवीदी में स्थाई दिव्यांकता हो जाती है तो उन्हें 15 लाग रुपए दिये जाएंगे अगर गंभीर चोट लगने के कारण अस्थाय दिव्यांकता होती है तो चुनाव कर्मियों या सुरक्षा कर्मियों को साथ दसम्लों पांच लाग रुपए दिये जाएंगे बतादी के अधिसूशना के मताबिक राश्ट्रुपती उप राश्ट्रुपती चुनाव व बिहार के मुख्यमंतरे नितीश कुमार के द्वारा मीडिया से बाचित करते वे उप मुख्यमंतरी तेश्वी आदव को लेकर एक बड़ी बात कह दी गई है जिसके बाद राश्ट्रुपती गलियारों में चर्चा शुरू हो गई है दरसल सीएब नितीश के द्वारा बि आजी तेज हो गई है मालमों कि बीजेपी से नाता तोर कर महागरवंधन के साथ सरकार बनाने में के कुछ महीनों के बाद नितीश कुमार ने कहा था कि साल 2025 का विधान सभाचनाओ तेश्वी आदव के नर्तितु में ही लड़ा जाएगा अब एक बार फिर उन्होंने कह द समराठ चौदरी ने कहा नितीश कुमार को आडाम करना चाहिए मेरा मानना है कि वह बिमार चल रहे हैं वह कभ क्या बोलेंगे कोई नहीं जानता वह कभ किसको दोस्त बनाएंगे किसको दुश्मन बनाएंगे या कहना मushकिल है लेकिन उनको इतना डर क्या है वो डर क्यों च कहा कि वह बुजर्ग हैं उनसे जरूर ट्यूशन लेंगे अगर इतीश कुमार सिखाना चाहते हैं तो हम तयार हैं लेकिन यह तो बताना पड़ेगा कि उनसे सीखना क्या है अगर वो पल्टासन सिखाएंगे तब तो नहीं जाना है भारत के तिहास में आज की तारीक है कहीं कार्डो से दर्च भारत की सबसे बड़ी बहुत देशीर नदी घाटी परियोजना भाखरा नांगल व्रास्ट्र को 1922 में समर्पित की गई इसलों ने भारत के पहरे चंद्रयान मिशन चंद्रयान एक का प्रचेपन 2008 में किया ऐस मिशन से चंदर्मा पर पानी के होने का पता लगा भारत ने 2016 में कबड़े विश्वकब जीता स्रीहरी कोटा के सतीश धवन अंतरेश केंद्र से चंदरयान एका सफल प्रचेपन 2008 में किया गया हिंदु धार्मिक नेता स्वामी रामतिर्थ का जन्म अठाव सो तीहत्तर में हुआ जो अध्यतिक व्यक्तिकत और काव्यात्मक धंके वेभारिक वेदान को पढ़ाने के लिए विख्या थें महराज रंजीत सिंग का निधन अठाव सो तीह में हुआ पंजाब के महराज रंजीत सिंग का सबसे छोटा पुत्र दलिप सिंग का निधन अठाव सो तरानुए में हुआ आंदोलन के सुत्रधार था सहकारिता आंदोलन के प्रणीता ठाकूर प्यारेला सिंका रिधन 1954 में हुआ मांगला भार्षा के प्रसिद कभी और लेखक जिवनानंद दासका रिधन 1954 में हुआ परलकर में आज हम बात करेंगे आपात कालीन अलर्ट के बारे में सोचल मीडिया पर कहीं सूचना वारल होती है लेकिन सभी सचो यह जरूरी नहीं है इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे आपात कालीन अलर्ट के बारे में दरसल प्याइबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि डेपार्टमेंट ओफ टेली कम्यूनिकेशन्स कवर्मेंट ओफ इंडिया से एक आपात कालीन अलर्ट प्राप्थ हुआ है आपके फोन पर प्याइबी ने अपने ट्वीट में आगे लेखा है तो घबरानी की जरूरत नहीं है ये अलर्ट नियोजित परिक्षन प्रक्रिया का हिस्सा है और वास्तवी का आपात स्थिती का संकेत नहीं देता है इस्रो का गगनियान मिशन चंद्रयान से 14 गुना महंगा है मिशन भारत का पहला human space mission है जो तीन दिन का होगा इस mission के तहट तीन सदस्यों के ग्रूप को 400 किलो मीटर उपर प्रीथवी की कक्छा में भीजा जाएगा और फिर क्रू मॉड्यूल की सुरक्षित रूप से समुन्दर में लैंड कराया जाएगा बता दे कि अगर भारत का यह mission सफल ह हो जाता है तो भारत ऐसा करने वाला अमेरिका चीन और रूस के बाद चौथा देश बन जाएगा मीडिया में चल रही खबरों के नुसार इस्टमेशन के लिए करीब 90.2 तीन और अरब रोपय का बजट आवंतित किया गया है हम प्रते दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसे जबाब बताएंगे जो की BPSC, बिहार पुलस, तरोगा समीत, SSC जैसे अने प्रतियोगी परिछाओं में काम आएंगे सवाल इतिहास, बहार स्पेशल, विज्ञान, करेंट अफेर्स और भुगोस रहेंगे पूछेगे पांच सवाल में आपने कितना सहित दर दिया क्रिपा करके यह हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसका सहित तरह ओप्षने अलू अर्जन अगला सवाल, हाली में बिहार में चौथे क्रिसी रोड मैप 2023 को किस ने लॉंच किया? ओप्षने नितीश कुमार, ओप्षन भी तेश्वी आदव, ओप्षन सी द्रॉपदी मुर्मू, ओप्षन दी पीम मोदी उसका सहित तरह ओप्षन सी द्रॉपदी मुर्मू, अगला सवाल, बिहार में 1857 के विद्योप की श्रवात कभूँ? ओप्षने 1 जून 1857, ओप्षन B 12 जून 1857, ओप्षन C 1 जुलाई 1857, ओप्षन D 12 जुलाई 1857, ओप्षन D 12 जुलाई 1857 इसका सही उतर है ऑप्शन बी 12 जून 1857 अगला सवाल 1857 के विद्रों में बिहार के किस जमिंदार ने अंग्रेजों के विरुद यूद किया ऑप्शन ने मुहम्मद हुसैन ऑप्शन बी पीर अली ऑप्शन सी कुवर सिंग ऑप्शन दी इनमें से कोई नहीं इसका सही उतर है ऑप्शन सी कुवर सिंग अगला सवाल महात्ना गांधी का पहली बार बिहार आगमन कब हुआ ऑप्शन दस अप्रेल 1917 ऑप्शन बी 17 अप्रेल 1917 ऑप्शन सी 21 अप्रेल 1918 ऑप्शन दी 11 जून 1919 इसका सही उतर है ऑप्शन 10 अप्रेल 1917 बीदे दिन हमारे द्रा पूछिए का सवाल का आप लोगों मिंस्टे बहुत लोगोंने प्नजब हमें हमारी कॉमेंट सेक्षन बॉकस में लिखकर दिया था जिन्नों हमारे दरा पूछिए का सवाल चंदर भूसन सहाई इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है अब दुर्गा पूजा का मेला कब घूमने जा रहे हैं अपना जवाब हमें अमारी कॉमेर्स सेक्षन में लिकर जरूर बताएं आज कली इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने रहनी के के लिए देखते रहें बिहारी नियूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहा हैं चानल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहा हैं तो पीस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद